नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। भयंकर हुआ कोरोना, 24 घंटे में 60 की बलि। अमरावती रोड पर दो नए फ्लाईओवर, बढ़ता जा रहा है पारा। आइए देखते हैं खबरें अब विस्तार से। भयंकर हुआ कोरोना, 24 घंटे में 60 की बलि। कोरोना वायरस पूरी रफ्तार से लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है। सिटी के साथ ही ग्रामीण भागों में भी हालात बिगड़ रहे हैं। अस्पतालों में मरीजों की भीड़ बढ़ने के साथ ही अब अफरा तफरी भी बढ़ने लगी है। शासकीय और प्राइवेट सभी जगह एक जैसी हालत है। इस बीच 24 घंटे के भीतर 60 लोगों की मौत हो गई। इस वर्ष की यह सबसे ज्यादा मौतें हैं। दिन ब दिन बढ़ रहे मृत्यु दर से डॉक्टरों के साथ ही प्रशासन में भी हड़कंप मचा हुआ है। मृत्यु दर के मामले में नागपुर जिला राज्य के अव्वल है। शुरुआत में मरने वालों में 50-80 वर्ष वालों का समावेश था, लेकिन पिछले सप्ताह से 40-50 वर्ष आयु वाले भी देखने को मिल रहे हैं। डॉक्टरों का कहना है कि अब भी अधिकांश मरीज गंभीर होने पर ही अस्पताल में भर्ती होने आ रहे हैं। इससे पहले मरीज होम आइसोलेशन में रहकर इलाज कराते हैं, लेकिन नियमित जांच पड़ताल नहीं होने के कारण ही हालात गंभीर होते जा रहे हैं। प्रशासन द्वारा MLA hostel, VINT और पांचपावली में पॉजिटिव मरीजों के लिए आइसोलेशन की सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इसके बावजूद मरीज अधिकाधिक सुविधा का लाभ नहीं ले रहे हैं। होम आइसोलेशन अब भी लोगों के लिए खतरा बना हुआ है। वायरस ने अपना नेचर बदल लिया है, इस वजह से बीमारी की तीव्रता भी बढ़ी है। तो वहीं दूसरी ओर अमरावती रोड पर दो नए फ्लाईओवर। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के मंत्रालय ने अमरावती रोड से प्रवास करने वालों के लिए अपना वादा निभा दिया है। दिल्ली में आयोजित बैठक में इस मार्ग पर दो फ्लाईओवर बनाने की मंजूरी दे दी गई है। इस मार्ग पर RTO चौक से नागपुर विश्वविद्यालय तक तथा वाड़ी MIDC चौक तक 4 लेन का फ्लाईओवर बनाया जाएगा। इन प्राइवेट की कुल लागत 478 करोड़ 83 लाख होंगी। अपने चुनाव के दौरान ही उन्होंने वादा किया था कि इन मार्गों में फ्लाईओवर का निर्माण किया जाएगा ताकि अमरावती जाने आने वाले तथा MIDC Hingna जाने वालों को सहूलती हो सके। आज इसकी आधिकारिक घोषणा कर दी गई है। तो वही तीसरी ओर बढ़ता जा रहा है पारा। सिटी में दिन में सूरज देव आंखें तरेर रहे हैं। तेज धूप के कारण पारा 40 के पार पहुंच गया है, जिसके चलते अब न्यूनतम तापमान भी तेजी से बढ़ रहा है। अब रात में भी गर्मी से राहत नहीं मिल रही है। गुरुवार को सिटी में न्यूनतम तापमान 26.3 डिग्री से दर्ज किया गया, जो औसत से 4.2 डी से अधिक है। एक दिन पूर्व बुधवार को न्यूनतम तापमान 22.7 डी से पर था और दूसरे ही दिन करीब 4 डिग्री की बढ़ोतरी हो गई। इससे देर शाम तक हवा में गर्मी महसूस हो रही थी। अचानक गर्मी बढ़ने से गला सूखने लगा है और लोगों को गला तर करने के लिए अधिक पानी पीना पड़ रहा है। मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि आगामी 7 अप्रैल तक ऐसा ही मौसम बना रहेगा। बीच बीच में आंशिक बदली आ सकती है। इस दौरान अधिकतम तापमान 40 से 42 और न्यूनतम तापमान 24 से 25 डिग्री सेल्सियस तक बना रहने की संभावना है। विदर्भ में चंद्रपुर सर्वाधिक गर्म है, वहां का तापमान 43.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। वहीं अकोला 41.6, अमरावती 40.4, बुल्ढाना 28.0, ब्रह्मपुरी 42.1, गढ़चिरौली 41.2, गोंदिया 39.2, वर्धा 40.5, वाशिम 40.0 और यवतमाल का अधिकतम तापमान 40.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखें और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक ट्विटर, हाइक, इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इस यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब फिलहाल वक्त आ चला है एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते हैं देश और दुनिया की तमाम कुछ खास खबर। धन्यवाद।